Hello friends, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में हार्दिक स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस क्लास में हम कक्षा नौ के इंग्लिश विषय के मॉडल पेपर दो की चर्चा करेंगे। वैसे कल आपकी परीक्षा है तो हमने बोर्ड के द्वारा जो जारी किया गया प्रथम मॉडल पेपर है उसकी चर्चा बहुत अच्छे से कर ली थी और आपको पैटर्न भी अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आपका पेपर किस तरह का होगा और किस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे। फिर भी कई सारे स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट थी कि सर हमें सेकंड मॉडल पेपर भी बता दीजिए, तो उसी रिक्वेस्ट को ध्यान में रखते हुए इस क्लास में हम आपके कक्षा नौ के इंग्लिश विषय के सेकंड मॉडल पेपर की चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखें सेक्शन ए के अंदर जो पहला प्रश्न है वो रीडिंग सेक्शन है और उसमें दो आपके क्या दिए हुए हैं, अनसीन पैसेज दिए हुए हैं जो कि आठ आठ नंबर के होंगे। ठीक है, पहला प्रश्न दिया गया है, read the following passage carefully and answer the questions that follow. यानी कि ये जो पैसेज दिया गया है इस पैसेज को आपको अच्छे से पढ़ना है और इस पर आधारित जो प्रश्न है उन प्रश्नों के क्या देने हैं, आपको जवाब देने हैं। ठीक है, तो ये पैसेज आप देख लें, इसको एक बार आप सॉल्व करने की कोशिश भी जरूर करें। हो सकता है कल परीक्षा में ये भी आ जाए, तो आप एक बार स्क्रीनशॉट ले ले पूरे का, और स्क्रीनशॉट लेने के बाद इसको आप आसाम से आराम से क्या करें, सॉल्व करें, एक बार प्रश्नों के उत्तर खोजने की कोशिश करें। देखो पहला प्रश्न है, who was the liquid, how was the liquid to be used, यानी उस लिक्विड को कैसे यूज किया जाता था। ठीक है, ये बताना है। दूसरा है, what secret did the man reveal, यानी उस आदमी ने कौन सा रहस्य जो छिपाया था। तीसरा, when did the man give special instructions, उस आदमी ने महत्वपूर्ण, स्पेशल का मतलब विशेष या महत्वपूर्ण, इंस्ट्रक्शंस का मतलब आदेश या निर्देश कब दिए थे। ठीक है, चौथा, did he replace a single tree, क्या उसने एक जो सिंगल ट्री था उसको रिप्लेस किया था, यस या नो में उसका उत्तर देना है। पांचवा, which words from the passage which means, यानी इस पैसेज के अंदर ऐसा कौन सा शब्द है जिसका मतलब ये होता है, a person buying goods और सर्विसेज फ्रॉम अ शॉप, एक ऐसा व्यक्ति जो दुकान से क्या करता है, सामान और सेवाओं की खरीदारी करता है, उसे क्या कहते हैं, वो आपको बताना है। उसे क्या कहते हैं, उसे आप सब जानते होंगे, कस्टमर कहते हैं, है ना भाई, हम ही तो कस्टमर है जो दुकान से सामान और सेवाओं की खरीदारी करते हैं, तो उसे कहते हैं कस्टमर। फिर छठा प्रश्न दिया गया है, राइट the opposite word, इनके क्या लिखने हैं आपको, ऑपोजिट वर्ड यानी विलोम शब्द लिखने हैं। पहला है रिमेंबर, रिमेंबर का मतलब होता है याद रखना, तो भूलना को क्या कहते हैं, फॉरगॉट, फॉरगेट कहते हैं। ठीक है, बिग मतलब बड़ा, तो स्मॉल, बिग का मतलब क्या होगा, स्मॉल। फिर सातवां, राइट सिनोनियम, सिनोनियम्स का मतलब पर्यायवाची लिखने हैं। हिडन का मतलब क्या होता है, छिपा हुआ, तो हिडन को छिपा हुआ का पर्यायवाची और क्या होगा, यहाँ कहीं पे लिखा होगा, वो आपको खोज के लिखना है। ठीक है, छिपे हुए को क्या कह सकते हैं, छिपे हुए को देखो यहाँ कहीं पे लिखा हो सकता है, चलो मैं अर्थ बता देता हूं, आप खोज लेना कि हिडन का मतलब होता है छुपा हुआ और अमेज का मतलब होता है आश्चर्यचकित। तो इन दोनों को आपको पर्यायवाची इसमें से ढूंढ के क्या करना है, लिखना है। ठीक है, ये आपका पहला पैसेज था। बात करें दूसरे पैसेज की, दूसरा भी पैसेज आपको अच्छे से पढ़ना है और इस पर आधारित प्रश्नों के क्या देने हैं, जवाब देने हैं। ये दोनों ही पैसेज कैसे होंगे, अनसीन। अनसीन का मतलब आपकी बुक से बाहर के होंगे, आपकी बुक से नहीं होंगे। तो देखो इसमें वनों से संबंधित दिया हुआ है, फॉरेस्ट से ले यहां से लेके यहां तक ये आपका पैसेज दिया हुआ है। पहला प्रश्न है how are forest useful for wild animals, यानी जंगल है वो जंगली जानवरों के लिए महत्वपूर्ण क्यों है। दूसरा, what do forest prevents, what do forest prevents, यानी जो फॉरेस्ट है वो किन चीजों में कमी करते हैं या क्या काम आते हैं, ठीक है, किसके लिए क्यों उपयोगी है हमारे। फिर name any five products that we get from the forest, यानी जंगलों से प्राप्त होने वाले कुछ पांच उत्पादों को क्या लिखने हैं, नाम लिखने हैं जो यहाँ पर दिए होंगे। जैसे शहद देखो ये दिया हुआ है, honey, wax, gum, oil, herbs, lacs, dyes, ये कुछ है जो हमें वनों से प्राप्त होते हैं। अगला, can we produce paper without getting wood from forest, क्या बोला है कि क्या हम वनों या जंगलों से बिना लकड़ी को काटे कागज उत्पन्न कर सकते हैं, तो नहीं कर सकते। ठीक है, find word from the passage which mean provide, provide का मतलब होता है प्रदान करना, तो यहाँ पर हमें ऐसा कौन सा शब्द है जिसका मतलब निकल रहा है प्रदान करने से, वो हमें बताना है। ठीक है, तेरहवां प्रश्न है write opposite word for following word used in the passage. Pet, pet का विलोम शब्द क्या होगा वो आपको बताना है। चौदहवां, what does the term green gold symbolize, यहाँ पर जो ग्रीन गोल्ड शब्द है वो किसका प्रतीक है या किसके लिए प्रयुक्त हो रहा है वो आपको बताना है। ठीक है, अगला प्रश्न है पंद्रहवां, imagine you are Monica living in Srinagar. क्या मानना है, अपने आप को मोनिका माननी है, कहां पर, श्रीनगर की निवासी माननी है। और क्या लिखना है, write a letter to your friend, अपने मित्र को क्या लिखना है, एक लेटर लिखना है, inviting her to your sister marriage, जिसको अपने बहन की शादी में क्या करते हुए, इनवाइट करते हुए। यानी कि आप समझ लीजिए आपका नाम क्या है, आपका नाम मोनिका है, ठीक है, आप कहाँ रह रही है, श्री गंगानगर में रह रही है। और अपने मित्र को क्या लिखना है, आपकी बहन की शादी है, इसके लिए एक इनविटेशन लेटर लिखना है, पत्र लिखना है, जिसमें उनको बहन की शादी में आने के लिए निमंत्रण देना है। इसके अंदर आप निम्न पॉइंट्स की मदद ले सकते हैं। Day and date of marriage, कि भाई शादी का दिन कौन सा है, उस दिन तारीख क्या है वो बता सकते हैं। प्रोग्राम ऑफ the marriage, शादी का क्या क्या प्रोग्राम है, कहाँ कहाँ होंगे, कैसे होंगे, उसके बारे में थोड़ा बहुत बता सकते हैं। फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स इनवाइटेड, आपने किन किन मित्रों और रिश्तेदारों को इनवाइट किया है उसके बारे में बता सकते हैं। Request to bring her camera, और उससे रिक्वेस्ट करनी है कि वो जो फ्रेंड है आ रही है आपकी बहन की शादी में, जिसको आप इनवाइट कर रहे हो, वो आते वक्त क्या लेके आए, उसका कैमरा जरूर लेके आए। ठीक है, और अथवा में दिया हुआ है write a formal email letter. क्या लिखना है, ईमेल लिखना है। किसको लिखना है, प्रिंसिपल ऑफ your school, आपके विद्यालय के प्रिंसिपल को लिखना है। और प्रिंसिपल की जो जीमेल आईडी है वो क्या है, principal V M B K N at Yahoo dot com. ये प्रिंसिपल की क्या है, ईमेल आईडी है। Requesting to arrange extra classes for science and mathematics as the syllabus is incomplete. अपने प्रधानाध्यापक को ये रिक्वेस्ट करनी है प्रिंसिपल को कि आपके गणित और विज्ञान विषय का सिलेबस अधूरा है, इसके लिए एक्स्ट्रा क्लास लगाई जाए। इस हेतु क्या लिखना है, एक ईमेल लिखना है। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की। Write a short paragraph in about sixty to eighty words on any one of the following. इन दोनों में से किसी एक पर आपको क्या लिखना है, एक शॉर्ट पैराग्राफ लिखना है लगभग साठ से अस्सी शब्दों में। देखो पहला क्या है, the principal asked you to deliver a speech on advantage of morning walk, यानी कि एडवांटेज ऑफ मॉर्निंग वॉक यानी सुबह के समय जो हम पैदल चलते हैं, भ्रमण करते हैं, उसके फायदे क्या हैं, इस पर आपको एक स्पीच तैयार करनी है। यानी और उसे क्या करना है, उसे मॉर्निंग असेंबली, सुबह की जो प्रार्थना सभा होती है उसमें सुनानी है। तो इन बिंदुओं की मदद लेते हुए आप कि भाई मॉर्निंग वॉक जो सुबह हम चहलकदमी करते हैं उसके क्या फायदे हैं, इस पर आपको एक शॉर्ट पैराग्राफ लिखना है। ठीक, अथवा में दिया हुआ है debate the topic T V viewing is harmful for children, यानी कि टीवी है वो छोटे बच्चों के लिए देखना क्या है, हार्मफुल है यानी हानिकारक है। Write your opinion in support of it to sixty to eighty words. इसमें आपको इसके सपोर्ट में कि भाई हाँ टीवी देखना छोटे बच्चों के लिए नुकसानदायक है, इसके पक्ष में आपको साठ से अस्सी शब्दों में क्या लिखना है, शॉर्ट पैराग्राफ लिखना है। You are Anita, आप अपने आप को अनीता माननी है, क्लास नाइन्थ की स्टूडेंट हो, कहाँ की, पब्लिक स्कूल कोटा की। और ये जो कुछ बिंदु है, आउटलाइंस दी गई है, इन आउटलाइंस की मदद लेते हुए आपको क्या लिखना है, आपको इस पर कि टीवी छोटे बच्चों के लिए हानिकारक है, इस पर छोटा सा एक पैराग्राफ लिखना है। ठीक, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की। Write an imaginary dialogue which may take place between a patient and doctor. आपको एक पेशेंट और डॉक्टर के बीच में संवाद लिखना है। You may begin like this. इसकी शुरुआत आप कुछ ऐसे कर सकते हैं, जैसे पेशेंट बोल रहा है गुड मॉर्निंग डॉक्टर, डॉक्टर बोल रहा है good morning, what's your trouble, आपकी समस्या क्या है। तो आप कह सकते हो कि भाई मेरे पेट दुख रहा है कि हाथ दुख रहा है कि सिर दर्द क्या हो रहा है। ऐसे आपको कुछ दस एक लाइन क्या लिखनी है, संवाद लिखनी है। भाई एक पेशेंट जब डॉक्टर के पास जाता है तो किस तरह बातें करता है, उन बातों को आपको एक संवाद के रूप में लिखना है छह सात लाइनों में। ठीक है, और अथवा में दिया हुआ है write a story with the help of outlines given below in fifty to seventy words with its title and moral. यहाँ पर आपको जो ये आउटलाइंस दी गई है, इन आउटलाइंस को ध्यान में रखते हुए आपको पहले इसका टाइटल लिखना है इस स्टोरी का, यानी शीर्षक लिखना है, और लास्ट में इसका मोरल लिखना है, यानी इससे क्या शिक्षा मिलती है। किस पर लिखना है, एक वुड कटर, यानी कि आपने सुना होगा एक गरीब लकड़हारा है ना, गरीब लकड़हारा, उसकी जो कुल्हाड़ी पानी के अंदर गिर जाती है, फिर वहां से देवी प्रकट होती है और उसे चांदी या, या सोने की कुल्हाड़ी देती है, है ना। वो वाली कहानी आपको यहाँ पर लिखनी है। और उसका जो मोरल है वो क्या होता है, लालच बुरी बला होती है, ठीक है भाई। वो देवी उसको कई सारे ऑफर देती है कि मैं आपको ये दे देती हूँ, ये दे देती हूँ, लेकिन वो राजी नहीं होता, वो अपनी ही कुल्हाड़ी चाहता है। और अंत में देवी प्रसन्न होकर उसे क्या देती है, सोने की कुल्हाड़ी देती है। वो वाली आपने स्टोरी जरूर सुनी होगी, वो लिखनी है, ठीक है। और इसका मोरल क्या होगा, लालच बुरी बला है। ये वाला इसको आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके लिखना है भाई, कि हमें अपना है उसी को स्वीकार करना चाहिए, ज्यादा लालच नहीं करनी चाहिए, या हम कह सकते हैं don't be greedy, हमें ज्यादा लालची नहीं होना चाहिए। अब बात करते हैं सेक्शन सी की। ये भी सोलह अंक का है जिसमें पूरी ग्रामर पूछी गई है। अठारहवां प्रश्न है, इसमें आपको correct form of the verbs भरनी है। आपने टेंस सबने पढ़े हैं, तो टेंस की मदद से आपको correct form of the verbs भरनी है। पहला, the sun sets in the west, sets होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर प्रेजेंट सिंपल होगा, क्योंकि एक सार्वभौम सत्य है कि जो सूर्य है वो पश्चिम दिशा के अंदर क्या होता है, अस्त होता है। फिर कोलंबस खाली जगह discover America more than forty years ago. देखो किसकी बात हो रही है, भूतकाल की, कि लगभग चार सौ वर्ष पहले कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी। तो यहाँ पर क्या आएगा, इसकी सेकंड फॉर्म यानी डिस्कवर्ड, पीछे ई डी जोड़ना है, ठीक है। तीसरा, teacher next week, next week का मतलब फ्यूचर में, तो क्या कहेंगे, we will meet या we shall meet, we will meet. जैसे आई के साथ वी के साथ आप सॉल भी लगा सकते हैं, ठीक है, सेल, will और सेल, तो ये सेल भी लगा सकते हैं, कोई गलत नहीं होगा। फिर I always, always देखो ऑलवेज किसमें होता है, प्रेजेंट सिंपल में, तो यहाँ पर क्या आएगा, टैग आएगा, प्रेजेंट सिंपल की फर्स्ट फॉर्म ही आती है इसमें, आया समझ में। फिर क्वेश्चन नंबर उन्नीस, fill in the blanks with the proper form of the verbs. आपको वर्ब्स की प्रॉपर फॉर्म का प्रयोग करते हुए इन खाली जगह की क्या करनी है, पूर्ति करनी है। पहला है ब्रेड एंड बटर, तो ब्रेड एंड बटर ई जाएगा, ये हमेशा इनको एक माना जाता है क्योंकि एक मुहावरा है। फिर फिजिक्स, फिजिक्स क्या है, एक सब्जेक्ट है, एक सिंगल सब्जेक्ट है, तो क्या आएगा, ईच। फिर all the students of my class, मेरी कक्षा के सभी विद्यार्थी लर्न इंग्लिश, क्या सीखते हैं, इंग्लिश सीख रहे हैं। मेरी कक्षा के सभी विद्यार्थी क्या सीख रहे हैं, इंग्लिश, यानी बहुवचन है। फिर आइदर हरी और his brother, या तो हरी या उसका भाई, हैज टेक my purse, दोनों में से किसी एक ने लिया है, तो यहाँ पर क्या आएगा, हैज आएगा, दोनों ने नहीं लिया, पर किसी एक की बात हो रही है कि या तो हरी ने या फिर उसके भाई ने, ठीक है, इस वजह से क्या पर आएगा, यहां पर क्या आएगा, ही जाए, क्या आएगा, है जाएगा, ठीक है। His either Hari और his brothers, उसके भाई ने, किसी एक ने लिया है तो यहां पर क्या आएगा, है जाएगा, ठीक है। चलिए अगला है बीसवा, fill in the blanks with suitable determiners, आपको डिटरमिनर्स भरना है। पहला, I have no friends या I have some friends, तो I have no friends, ठीक है। सम तो कुछ ही मात्रा के लिए होता है, ठीक है। Some friends, I have some friends, I have no friends, I have no friends ठीक रहेगा। फिर खाली जगह money is better than none, तो कह सकते हैं a little money is better than none या little money is better than none, कि न की बजाय थोड़े पैसा होना क्या है, अच्छा है, तो यहां पर क्या आएगा, लिटिल। फिर have you खाली जगह work with me, have you any work with we आएगा। फिर चौथा, the librarian had issued books on grammar he had, तो यहां पर अ फ्यू या the few, तो यहां पर आएगा the few, कि लाइब्रेरियन के पास जितने भी ग्रामर की बुक थी वो सब उसने इशू कर दी, ठीक है। इक्कीसवां है fill in the blanks with suitable preposition, आपको भरना है। I congratulated her on her success, ठीक है। There is a park behind the temple, he jumped into the river, he is not afraid from dogs, ठीक है। तो ये आपका सी सेक्शन था, ग्रामर सेक्शन। आगे बात करते हैं सेक्शन डी की, जिसमें आपके जो दोनों टेक्स्ट बुक है, पहली वाली मूवमेंट्स और एक बिहेव, सॉरी पहली बिहेव है और दूसरी मूवमेंट्स, उनसे जो प्रश्न उत्तर और पैसेज दिए गए हैं उनके प्रश्न और पैसेज को आपको सॉल्व करना है। प्रश्न संख्या बाईस है, read the passage given below and answer the following questions that follow. एक आपके सामने बड़ा सा पैसेज दिया गया है, इस पैसेज को अच्छे से पढ़ना है और इस पर आधारित जो प्रश्न है वो आपको प्रश्नों के जवाब देने हैं। पहला है, in what type of family was Kalam born, यानी अब्दुल कलाम की जो फैमिली थी वो कैसी थी, वो किस प्रकार की फैमिली में वो पैदा हुए थे। दूसरा, when was Kalam ancestral house built, कि कलाम ने अपना खुद का जो घर था वो कब बनाया था। फिर what were the disadvantage of Kalam's father, यानी कि कलाम्स के पिताजी की क्या डिसएडवांटेज यानी कमजोरियां थी या उनकी क्या प्रॉब्लम्स थी वो बताना है। What were the qualities of Kalam's father, Kalam के पिता पिताजी की क्या क्वालिटी थी, क्या विशेषताएं थी वो बताना है। How was Kalam mother a social lady, कि किस तरह कलाम की जो माता थी वो एक सोशल लेडी यानी सामाजिक महिला थी। फिर छठा, I would say रेगिस्तान to whom does I her refer to, यहाँ पर आई किसको रिप्रेजेंट कर रहा है वो बताना है। सातवां, find the words from the passage which mean, inborn का मतलब यहाँ पर कौन सा शब्द है? और a place surrounded by water, कि एक ऐसा स्थान जो चारों तरफ पानी से घिरा उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहते हैं? द्वीप कहते हैं हिंदी में, है ना। इंग्लिश में इसको आप देख लेना क्या कहते हैं, वहां पर पैसेज में लिखा होगा। Write opposite word of the following words, विलोम शब्द लिखने हैं। डिसकम्फर्ट का क्या होगा? कंफर्ट। युगली का मतलब होता है भद्दा, तो भद्दा को क्या होगा? प्रीटी, यानी कि सुंदर, P R double E T Y. तो ये आपका पैसेज था। फिर आगे क्वेश्चन नंबर तेईस, answer any two of the following questions. इन चार प्रश्नों में से आपको किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला, what kind of teachers did Margie and Tommy have, यानी मार्गी और टॉमी के पास किस प्रकार के अध्यापक थे। ठीक है। अगला है who helped her to continue with music, कि वह म्यूजिक के साथ कंटिन्यू रहे इसके लिए उसकी किसने मदद की थी। Mention with facts the similarity between the doctor and snake, आपको डॉक्टर और स्नैक के बीच में जो समानता थी उनको बताना है। फिर how does the story of the little girl open, कि उस छोटी लड़की की जो कहानी है वो कैसे ओपन हुई वो बताना है। फिर बात करें क्वेश्चन नंबर चौबीस की, answer any one of the following questions, आपको इन दोनों में से कोई एक प्रश्न का जवाब देना है। पहला है justify the title of the story Bond of Love, ठीक है, justify the title of the story Bond of Love, कि इसका जो शीर्षक है वो उचित या सार्थक कैसे है। दूसरा है how does the author draw attention on chaos in Indian subcontinent, ठीक है, ये जो काठमांडू वाला चैप्टर है वहां से प्रश्न है। फिर क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, explain any one of the following stanza with reference to context, यानी कि जो आपको पद्यांश दिया गया है, ये जो है ना स्टांजा दिया गया है, इसकी आपको प्रसंग व्याख्या करनी है। पहले आपको उसका रेफरेंस लिख कंटेक्स्ट लिखना है और कंटेक्स्ट लिखने के बाद इसको आपका रेफरेंस, ठीक है, रेफरेंस और कंटेक्स्ट दोनों लिखने हैं। हिंदी में कहते हैं ना सप्रसंग व्याख्या, वो आपको करनी है, दोनों में से किसी एक की करनी है। ठीक है, पहला ये वाला है two roads diverge in yellow wood, ये वाला, और दूसरा है वाइंड कम सॉफ्टली, ये वाला। इसमें से किसी एक की आपको सप्रसंग व्याख्या करनी है। फिर क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, answers any two of the following short type questions. ये जो शॉर्ट टाइप्स क्वेश्चन है इनमें से किन्हीं दो के आपको क्वेश्चन के जवाब देने हैं। पहला है what does the poet like to do when I it rains, ठीक है, यानी पोइट ने उस समय क्या पसंद, यानी पोइट को उस समय क्या पसंद था जब बारिश हो रही होती थी। दूसरा है how does the duck request to a ride for divergent place, ये वाला इस चैप्टर से प्रश्न है। और तीसरा प्रश्न है what is the snake trying to escape from, यानी स्नैक अपने आप को बचाने के लिए क्या कर रहा था, ये है the snake trying से। फिर question number seven twenty seven है, answer any one of the following questions, दोनों में से किसी एक प्रश्न का आपको उत्तर देना है। पहला है what reasons would the parent give for refusal, यानी वो वो क्या कारण थे जिनकी वजह से माता पिता ने उसे मना कर दिया था the lost child में। फिर discuss Iswaran's qualities as a good story teller, यानी एक अच्छे कहानी बताने वाले के रूप में ईश्वर की क्या विशेषताएं थी वो आपको डिस्कस करनी है। Question number twenty eight, आंसर एनी टू, किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला है why did grandfather keep Toto's presence secret from grandmother, कि दादाजी ने जो टोटो की जो उपस्थिति है उसको उसकी दादी मां से क्यों छुपाए रखी थी। दूसरा है who was finally blamed for the crime and why, कि अंततः क्राइम के लिए किसे दोषी ठहराया गया और क्यों। How did the author feel in the high school, high school के अंदर ऑथर या लेखक को कैसा महसूस होता था। और चौथा है what various jobs did the beggar do for the advocate, कि जो बैगर था, भिखारी था, उसने एडवोकेट के लिए कौन कौन सी जॉब्स की थी वो आपको बतानी है। तो ये आपके इंग्लिश विषय का सेकंड मॉडल पेपर था। तो ये दोनों मॉडल पेपर आप बहुत अच्छे से तैयार कर ले। इसके अंदर जो भी प्रश्न पूछे गए हैं वो आप अच्छे से तैयार करके जाए। उम्मीद करता हूँ आपका कल का पेपर बहुत अच्छा जाएगा और आपको पेपर किस तरह का आता है, किस तरह के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि भाई हाँ मॉडल पेपर के अनुसार पेपर आया था या नहीं आया, आपको कितना फायदा हुआ है, ताकि मैं आगे अन्य विषय के भी पेपर बना सकूं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।